अभी की सबसे बड़ी Breaking news पटना से आ रही है और आपको बताते चले कि बिहार में महागठबंधन की जो सरकार है ये बस महज कह लीजिए तो कुछ दिन चलने वाली है और बिहार में भी BJP की सरकार बनने वाली है। और इसी के साथ आपको बताते चले कि manish kashyap की भी रिहाई अब बहुत जल्द होने वाली है। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. दरअसल आपको बताते चले कि महाराष्ट्र में जो खेला हुआ है, अब महाराष्ट्र के बाद कर्नाटक और बिहार की बारी है और महाराष्ट्र वाला खेला जो है बिहार में भी होने जा रहा है और इसकी जानकारी हमें भाजपा के एक बड़े और कद्दावर नेता ने दी है। हालांकि हम उनका नाम आपको नहीं बताएंगे, लेकिन जो महाराष्ट्र की घटना को नहीं जानते हैं उनको बिहार की घटना बताने से पहले महाराष्ट्र की घटना के बारे में बताना बेहद ही ज़्यादा जरूरी है। आपको बताते चले कि महाराष्ट्र में बहुत बड़ा खेला हो चुका है और जो शरद पवार अपनी बेटी सुप्रिया सुले के साथ बिहार की राजधानी पटना में विपक्षी दलों की एकता की मीटिंग करने आए थे, विपक्षी दलों को जोड़ने के लिए आए थे, सभी लोगों को जोड़ने के लिए आए थे, सभी को एक साथ लेकर के चलने के लिए आए थे, आज उनके ही घर में भगदड़ मच गई और फूट पड़ गई है। यानी कि शरद पवार की पार्टी से 30 विधायकों के साथ उनके ही भतीजे अजीत पवार ने बगावत कर दी और 30 विधायकों के साथ BJP में शामिल हो गए। यानी कि अजीत पवार, जो कि एक समय था कि देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार ने मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री पद की शपथ अहले सुबह ली थी, लेकिन 24 घंटे के अंदर में ही सरकार गिर गई थी। लेकिन वही अजीत पवार अब शरद पवार से अलग होकर, यानी कि नेशनल कांग्रेस पार्टी एनसीपी से अलग होकर के अब BJP में शामिल हो चुके हैं। और अब महाराष्ट्र में जो खेला हुआ है, अजीत पवार उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं। वहीं अब बहुत बड़ी खबर जो बिहार और कर्नाटक के बारे में आ रही है, उसे जानना आपको बेहद ही ज़्यादा जरूरी है। दरअसल हम आप लोगों को पिछले 3 दिनों से बता रहे हैं और आज भी सुबह हमने रिपोर्ट पेश की है जिसमें हमने आपको बताया कि बिहार में सरकार बदल सकती है और Nitish Kumar पलटी मार सकते हैं। लेकिन Nitish Kumar पलटी मारने वाले नहीं हैं, Nitish Kumar महागठबंधन में ही रहेंगे, लेकिन बिहार में BJP की सरकार बन जाएगी और बिहार में BJP अपने दम पर सरकार बना लेगी। और इस बात का जो खुलासा हुआ है उसे आपको जानना बेहद ही ज़्यादा जरूरी है। आपको बताते चले कि Nitish Kumar कई दिनों से अपने विधायकों और सांसदों के साथ वन टू वन मीटिंग कर रहे थे, यानी कि एक एक कर सभी विधायकों से मिल रहे हैं बंद कमरे में, और राज्यपाल से मिलने के लिए पहुंचे थे। सुशील कुमार मोदी भी राज्यपाल से मिलने के लिए पहुंचे थे और राज्यपाल दिल्ली के रवाना हो गए थे। और आपको ये भी बताते चले कि Tejashwi Yadav लैस लेने के लिए अभी विदेश में गए हुए हैं, लेकिन हो सकता है कि Tejashwi Yadav जब बिहार में लैंड करे तो उनको उसी तरीके से पता चले कि वो उप मुख्यमंत्री नहीं रहे, जिस तरीके से शाहनवाज हुसैन ने रोते गाते हुए बताया था कि शाहनवाज हुसैन मुंबई गए थे एक उद्योगपति के साथ मीटिंग करने के लिए और उस समय वो उद्योग मंत्री थे, लेकिन बिहार में जैसे ही फ्लाइट से उतरते हैं उनको पता चलता है कि सरकार बदल गई और मंत्री ही नहीं रहे। उसी प्रकार से Tejashwi Yadav जैसे ही लैंड करेंगे तो हो सकता है कि उनको पता चले कि वो अब उप मुख्यमंत्री ही नहीं रहे और बेचारा फिर उसी तरीके से रोते गाते हुए नजर आएंगे जिस तरीके से शाहनवाज हुसैन रोते गाते हुए नजर आए थे। आपको बताते चले कि सबसे बड़ी खबर जो आ रही है उसके अनुसार बिहार में खेला होने वाला है और बिहार में ऐसा खेले वा-, खेला जो होने वाला है उसके बारे में जो Positive India आपको सबसे पहले रहस्योद्घाटन कर रहा है, यानी कि सीक्रेसी आपको बता रहा है सबसे पहले कि आप जान लीजिए कि बिहार में बहुत बड़ा खेला होने जा रहा है। और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह विभीषण का काम कर रहे हैं और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह जो कि BJP पर इतना ज़्यादा हमलावर रहते हैं, उनके बारे में हमारे विश्वस्त सूत्रों ने और भाजपा के एक बड़े कद्दावर नेता ने बताया है कि जदयू के सांसद और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह BJP के संपर्क में हैं और सिर्फ जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ही नहीं BJP के संपर्क में हैं, बल्कि जदयू के लगभग 25 विधायक अभी BJP के संपर्क में है। आपको बताते चले कि बिहार विधानसभा में अभी क्या स्थिति है उसको भी जरा जान लीजिए। दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस विधायकों की संख्या है, जिसमें से अभी कह लीजिए तो RJD के पास 79 यानी कि उनासी विधायक है। अगर BJP के पास देखा जाए तो 75 विधायक है, अगर जदयू के पास देखा जाए तो 45 विधायक है। हालांकि अगर 25 विधायक भी अगर आते हैं BJP के साथ फिर भी BJP सरकार नहीं बना सकती है, क्योंकि BJP के पास 75 और अगर जदयू से भी टूट करके अगर 25 अगर आते हैं तो ये आंकड़ा सिर्फ 100 तक पहुंचता है, जबकि सरकार बनाने के लिए 123 124 की संख्या चाहिए। वहीं आपको एक चीज़ और बताते चले कि ये जो रहस्योद्घाटन हुआ है और सबसे बड़ी बात है कि आखिर Nitish Kumar जो दो दिनों से मीटिंग पर मीटिंग जो कर रहे हैं और इमरजेंसी मीटिंग बुला रहे हैं, विधायकों को सांसदों को जो नोटिस देकर जो बुलाया जा रहा है उसका सबसे बड़ा कारण यही था। हालांकि उनके बारे में पलटने की भी खबरें आ रही थी, लेकिन वो तमाम खबरें अब गलत निकली है और Nitish Kumar अपने पार्टी में भयंकर फूट होने के कारण और उनको जैसे ही इस बात की भनक लगती है वो अकेले में मीटिंग करते हैं, यानी कि जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष तक को इस बात की खबर नहीं दी जाती है और ना ही उन्हें इस मीटिंग में शामिल किया जाता है। और Nitish Kumar one to one अपने सभी विधायकों और सांसदों के साथ मीटिंग करते हैं और इसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि उन्हें वैसे ही पता चलता है कि जदयू में अब भारी टूट होने जा रही है और जदयू के 25 से ज़्यादा विधायक जो है BJP के संपर्क में है। आपको बताते चले कि महज कुछ ही दिनों में बीजे बिहार में BJP की सरकार बन सकती है और BJP अपने दम पर सरकार बना सकती है और यही खेला कर्नाटक में भी होने जा रहा है, यानी कि महाराष्ट्र में BJP ने, BJP के आप कह लीजिए कि BJP के चाणक्य कहे जाते हैं भारत के गृह मंत्री, माननीय गृह मंत्री अमित शाह, उन्होंने अपना दिमाग दिखा दिया और पावर दिखा दिया कि आखिर कैसे क्या किया जाता है। और देख लीजिए कि महाराष्ट्र में जो हुआ है वही चीज़ कर्नाटक में होने जा रहा है और लिख कर रख लीजिए कि यही चीज़ अब बिहार में भी होने जा रहा है। हालांकि ये बात भी बताया जा रहा है, हमारे जो भाजपा के कद्दावर नेता से जो बात हुई है उन्होंने यहाँ तक कहा है कि RJD के भी बहुत सारे विधायकों से उनकी बातचीत चल रही है और RJD के भी विधायक संपर्क में हैं और RJD के लगभग 15 से ज़्यादा विधायक BJP के संपर्क में हैं और जैसे ही वो हरी झंडी देंगे BJP राज्यपाल के जरिए अपना कमाल दिखा देगी। आपको यहाँ पर यह भी बताते चले, क्योंकि हमने आपको एक बार बता चुके हैं कि BJP के पास मात्र 75 विधायक और अगर जदयू से जो 25 जो टूट कर आएंगे उसको भी अगर जोड़ लिया जाए तो 100 विधायक होते हैं। यानी कि BJP को अभी भी 23 से 24 विधायकों की जरूरत है और RJD के विधायक अगर तैयार हो जाते हैं और वो जो मांगे जो कर रहे हैं, अगर BJP उनकी मांग अगर मान लेती है तो बिहार में BJP की सरकार बन जाएगी। और एक बात जान लीजिए कि बिहार में अगर BJP की सरकार बन गई तो Nitish Kumar और Tejashwi Yadav की लंका लगनी तय मानी जा रही है और Nitish Kumar के पीएम बनने का सपना और Tejashwi Yadav के सीएम बनने का सपना इस जीवन में तो कभी पूरा होता हुआ नहीं दिख रहा है। और इसकी सबसे बड़ी वजह जो बताई जा रही है कि हमने आपको अपनी रिपोर्ट में कई बार खुलासा किया है कि manish kashyap का मैटर जो है, भले ही कोई भी पार्टी का नेता खुलेआम नहीं बोल रहा हो BJP के अलावा, लेकिन सभी पार्टी के विधायक और सांसद इस बात से डरे हुए हैं कि हम अगर वोट मांगने जाएंगे तो जनता झाड़ू से मार करके भगा देगी। और यही बात RJD के विधायकों के मन में भी है। जिस प्रकार से RJD यानी कि आप कह सकते हैं कि Tejashwi Yadav जिन वादों को लेकर के सत्ता में आए थे उनका वादा पूरा नहीं हो पा रहा है। आखिर niyojit शिक्षकों को राज्यकर्मी, राज्यकर्मी का दर्जा देने का बात हो या बहुत सारा ऐसा आपको बताते चले कि एनडीए सरकार के दौरान जो भी वैकेंसी निकाली गई थी, जो भी एग्जाम लिया गया था, वो सारा का सारा महागठबंधन सरकार बनने के बाद कैंसिल कर दिया गया। और ये लोग कहते थे कि हम दवाई का सरकार है, सिंचाई का सरकार है, सुनवाई का सरकार है, ये किस चीज़ का सरकार है, वो आप कह सकते हैं कि ये जो मंदिर में जो बहुत बड़ा जो लगा हुआ होता है जिसको लोग बजाते हैं, उस चीज़ की सरकार है। और वही चीज़ अब समझ में आ रही है। और आरजी के, RJD के विधायक और सांसद भी पार्टी के, पार्टी से नाराज चल रहे हैं, पार्टी का जो गतिविधि है उससे नाराज चल रहे हैं कि दरअसल वो Nitish Kumar के विरोध में उनको वोट मिला था। और अब तो अब तो कह लीजिए कि manish kashyap भी एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है। तो अब ये लोग वोट मांगने कैसे जाएंगे और ये अगली बार जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे, इन लोगों को अपने भविष्य की चिंता हो रही है। और आप सभी जानते हैं कि कोई भी नेता हो वो कुर्सी का भूखा होता है और उसको पार्टी पॉलिटिक्स से कोई मतलब नहीं होता है, वो सिर्फ और सिर्फ अपना फायदा पहले देखता है और RJD के विचारधारा से उसको कोई मतलब नहीं है। वो अपना फायदा विधायक देख रहा है, अपना फायदा सांसद देख रहा है कि अगला बार वो जीत पाएगा या नहीं जीत पाएगा। और बिहार में बहुत बड़ा खेला होने जा रहा है, इस बात को लिख करके रख लीजिए। और एक चीज़ और जान लीजिए कि बिहार में एक खेला और जो होने जा रहा है कि पशुपति पारस को मंत्री पद से हटाया जा सकता है, वहीं चिराग पासवान को खुश करने के लिए उनको मंत्री बनाया जा सकता है। और चिराग पासवान ने हाजीपुर से लोकसभा चुनाव लड़ने का ऐलान भी कर दिया है। वहीं Tejashwi Yadav का तो सबसे बड़ा, अब लोगों को ये इमेजिन कर करके बड़ा अच्छा लग रहा है कि अगर कहीं ऐसा अगर हो गया और बिहार में सरकार बदल गई और Tejashwi Yadav जब विदेश से अपने पत्नी और बच्ची के साथ जब पटना में लैंड करेंगे, और वो भी चार्टर्ड प्लेन से, अभी तो बेचारे चार्टर्ड प्लेन से घूमते हैं, बाद में कैसे घूमेंगे पता नहीं, लेकिन अभी जब चार्टर्ड प्लेन से जब आएंगे और जैसे ही एयरपोर्ट पर उतरेंगे और उनको जब उस तरीके का सुरक्षा व्यवस्था नहीं मिलेगा, कोई पूछने वाला नहीं मिलेगा, तब उनको खुद ब खुद पता चलेगा कि भाई क्या हो रहा है। तब वो जब पूछेंगे अगल बगल वाला से कि कोई सिक्योरिटी में हमको लेने के लिए नहीं आया, जो 50 गाड़ियों का काफिला चलता था, 500 पुलिस वालों को जो अपनी सुरक्षा में लगाए रहते थे, कोई नज़र नहीं आ रहा है, तब उनको पता चलेगा कि बिहार में BJP की सरकार बन गई है और अब आप उप मुख्यमंत्री नहीं रहे, अब आप एक सामान्य विधायक हैं। और सामान्य विधायक भी आप 6 जुलाई तक रहिएगा कि नहीं रहिएगा उसकी भी गारंटी नहीं है, क्योंकि 6 जुलाई को आपके करियर फ्यूचर का फैसला होना जाना है। वही गुजरात के अहमदाबाद के मेट्रोपॉलिटन कोर्ट में और लगातार जो सुनवाई हो रही है उसमें बताया गया है कि 6 जुलाई को निर्णायक फैसला आ जाएगा। तो विधायक भी रहेंगे या नहीं रहेंगे, और उसके बाद इनको गुजरात जेल भी जाना पड़ सकता है। तो अब कैसे क्या होगा नहीं होगा, वो जैसे ही इस मामले में नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। जुड़े रहे हमारे साथ। अगर आपको हमारी स्पष्ट पत्रकारिता पसंद आती है, निष्पक्ष सुनना पसंद करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इससे हमारा आत्मबल और हौसला मजबूत होता है। हम आप लोग के लिए काम करते हैं तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग एक छोटा सा सब्सक्राइब करके हमारा हौसला अफजाई करें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय बिहार।